नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, सनातन हिंदू धर्म में प्रति वर्ष कई महत्वपूर्ण त्योहार मनाए जाते हैं, जिन्हें मनाने के पीछे वैज्ञानिक और आध्यात्मिक दोनों प्रकार का महत्व होता है। नए वर्ष की शुरुआत में मकर संक्रांति का त्योहार मनाया जाता है, जिसका हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व होता है। भगवान shri krishna कहते हैं, सूर्य जब उत्तरायण होते हैं तो यह समय सूर्य उपासना के लिए सर्वोत्तम होता है। इस समय पर प्राण त्यागने वाले मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का विधान है। अगर ऐसा संभव नहीं है तो आप घर में ही पवित्र नदियों का स्मरण करके स्नान कर सकते हैं। मकर संक्रांति 15 जनवरी के दिन मनाई जाएगी। भारतीय पंचांग पद्धति की समस्त तिथियां चंद्रमा की गति को आधार मानकर निर्धारित की जाती हैं, किंतु मकर संक्रांति को सूर्य की गति से निर्धारित किया जाता है। 15 जनवरी सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट तक मकर संक्रांति का पुण्यकाल रहेगा। मकर संक्रांति का महापुण्यकाल सुबह सात बजकर चौदह मिनट से आठ बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। मकर संक्रांति को एक तरह से शुभ समय की शुरुआत कहा जाता है। इस दिन खरमास समाप्त हो जाता है और विवाह, मुंडन, गृह प्रवेश आदि प्रकार के मांगलिक कार्यों का आरंभ हो जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान सूर्य देव अपने पुत्र शनि से मिलने स्वयं उनके घर जाते हैं। शनि देव मकर राशि के स्वामी है, इसी कारण से इस पिता पुत्र के मिलन के पर्व को मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। मकर संक्रांति के दिन ही गंगा जी भगीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होती हुई सागर में जाकर मिली थीं। शनि देव ने अपने पिता सूर्य देव के स्वागत में तिल, गुड़ और तेल का प्रयोग किया था, जिससे सूर्य देव अपने पुत्र शनि से अत्यंत प्रसन्न हुए थे। इसीलिए आप भी मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव को तिल और गुड़ अवश्य अर्पण करें। सूर्य देव आपसे अत्यंत प्रसन्न हो जाएंगे और आपको सुख संपन्नता का आशीर्वाद प्रदान करेंगे। भगवान shri krishna कहते हैं, सूर्य देव को इन वस्तुओं के साथ अर्घ्य देने से दुख दरिद्रता समाप्त होती है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। मकर संक्रांति के दिन गरीब लोगों को दान अवश्य करना चाहिए। इस दिन जो भी मनुष्य तिल और गुड़ का दान करता है, उसकी दरिद्रता समाप्त हो जाती है, उसे समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा प्राप्त होती है। मकर संक्रांति के महापुण्य काल में दान करने से सबसे उत्तम फल की प्राप्ति होगी।
दान करते समय ध्यान रहे कि दान केवल सुपात्र को करे, दान केवल न्याय से प्राप्त किए हुए धन का ही करना चाहिए, तभी उसका शुभ परिणाम प्राप्त होता है। मकर संक्रांति पर प्रातः काल से ही सुकर्म योग का निर्माण हो रहा है और फिर दोपहर से धृति योग निर्माण होगा। शास्त्रों के अनुसार इन योगों में की गई पूजा पाठ और दान का उत्तम फल प्राप्त होता है। इस दिन जब सूर्य देव मकर राशि में प्रवेश करेंगे, तब इस राशि में शनि पहले ही मौजूद रहेंगे। साथ ही चंद्रमा और गुरु ग्रह भी मकर राशि में होंगे। इन ग्रहों की युति के कारण इस वर्ष की मकर संक्रांति को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है। ज्योतिष शास्त्र में मकर संक्रांति के दिन नमक के महत्वपूर्ण उपाय बताए गए हैं। नमक के साधारण से उपाय आपको धनवान बना सकते हैं, धन से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा दिला सकते हैं। दोस्तों, नमक का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व होता है। ये हमारे भोजन को टेस्टी बनाता तो है ही, साथ ही हमारे शरीर के अंदर कई प्रकार की ग्लैंड्स को नमक के अंदर मौजूद तत्वों की आवश्यकता होती है। यूं कहा जाए तो नमक के बिना हम ज्यादा दिनों तक जीवित नहीं रह पाएंगे। उसी प्रकार से ज्योतिष शास्त्र में भी नमक का महत्वपूर्ण स्थान होता है। नमक का साइंटिफिक और स्पिरिचुअल दोनों प्रकार का महत्व होता है, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं नमक के स्पिरिचुअल और एस्ट्रोलॉजिकल बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों, अगर खाने में नमक कम हो जाए तो भी स्वाद खराब हो जाता है और ज्यादा हो जाए तब भी स्वाद खराब हो जाता है। इसीलिए खाने में नमक की सही मात्रा होना आवश्यक होता है। उसी प्रकार से अगर आप नमक का उपयोग अपनी लाइफ में सही मात्रा में करते हैं तो इसके आपको कई चमत्कारिक लाभ प्राप्त हो सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक के प्रयोग से घर में सुख समृद्धि बढ़ती है और राहु केतु के अशुभ प्रभाव को दूर करने में नमक को बहुत ही इफेक्टिव माना गया है। नमक के अंदर निगेटिव एनर्जी को एब्सॉर्ब करने की अद्भुत शक्ति होती है। साइंटिस्ट्स के अनुसार नमक के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं, अर्थात कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो निगेटिव एनर्जी को एब्सॉर्ब कर लेते हैं और पॉजिटिव एनर्जी को रिलीज करते हैं। अर्थात नमक सकारात्मक ऊर्जा को वातावरण में छोड़ता है और नकारात्मक ऊर्जा को शोष लेता है, जिससे आपके घर का वातावरण क्लीन और ऑस्पिशियस रहता है, यानी कि शुद्ध और पवित्र बन जाता है। इसीलिए दोस्तों, नमक आध्यात्मिक ही नहीं बल्कि वैज्ञानिक तौर पर भी बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, ग्रहों और नक्षत्रों की दशा प्रत्येक मनुष्य को प्रभावित करती है। एस्ट्रोलॉजी में नमक से जुड़े कई उपाय बताए गए हैं जिनसे आप ग्रहों को शांत और मजबूत कर सकते हैं।
जब सभी ग्रह आपको शुभ परिणाम देंगे तो आपको संसार के सभी भौतिक सुख प्राप्त होते हैं और मानसिक शांति बनी रहती है। दोस्तों, कुछ लोगों को भौतिक सुख तो प्राप्त होते हैं, लेकिन उन्हें मानसिक शांति नहीं मिलती है, जिससे वे सदैव ही निराश और दुखी रहने लगते हैं। तो वही कुछ लोगों को कितने भी एफर्ट्स करने के बावजूद भी धन की प्राप्ति नहीं हो पाती है। इन सभी समस्याओं का समाधान नमक कर सकता है। बस आपको नमक से जुड़े ज्योतिष शास्त्र में बताए गए कुछ उपाय करने हैं। इन उपायों को करते ही आप अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव तुरंत ही महसूस करेंगे। एक चुटकी भर नमक आपके भाग्य को बदलने की क्षमता रखता है। आपके जीवन से संपूर्ण निगेटिव एनर्जी को खींचकर आपका जीवन सकारात्मकता से भर सकता है। आइए जानते हैं नमक से जुड़े महत्वपूर्ण ज्योतिष उपाय। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें कि नमक चार तरह का होता है: आयोडीन नमक, काला नमक, खड़ा नमक और सेंधा नमक। तंत्र मंत्र में तथा घर की परेशानियां दूर करने के लिए काला या सेंधा नमक का प्रयोग किया जाता है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात आप सभी को ध्यान में रखनी चाहिए कि दोस्तों, आपको कभी उस व्यक्ति के घर का नमक नहीं खाना चाहिए जिससे आपकी शत्रुता हो। आप उसके घर का मीठा खा सकते हैं, लेकिन कभी किसी पापी व्यक्ति के घर का नमक कभी न खाएं, अन्यथा आपका जीवन भी उसी के समान हो जाएगा। मजबूरी में अथवा किसी के दबाव में भी किसी का नमक मत खाएं, कभी किसी से नमक उधार में मत लीजिए, अन्यथा आपको कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। शास्त्रों में कहा गया है, नमक उसी के घर का खाना चाहिए जिसके घर में अच्छे और संस्कारी लोग रहते हो और जो धर्म के मार्ग पर चलने वाले हो। ऐसा कहा जाता है कि नमक को कभी भी किसी व्यक्ति को अपने सीधे हाथ से नहीं देना चाहिए। कहते हैं सीधे हाथ से नमक देने से उस इंसान से आपकी लड़ाई हो जाती है। दोस्तों, दरिद्रता को दूर करने के लिए शास्त्रों में नमक का सबसे आसान और महत्वपूर्ण उपाय बताया गया है कि आप सप्ताह में एक दिन अपने घर में खड़ा नमक के पानी से पोंछा अवश्य लगाएं। इस उपाय से घर से निगेटिव एनर्जी नष्ट हो जाती है और वातावरण पवित्र बनता है। इससे मां लक्ष्मी का आपके घर में सदैव वास बना रहेगा। यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में धन का प्रवाह बना रहे, खर्च से अधिक धन के संचय में बढ़ोतरी हो, तो इसके लिए आप एक कांच के ग्लास में पानी और चुटकी भर नमक मिलाकर उसे घर के नैऋत्य कोण में रख दे और उसके पीछे एक लाल रंग का बल्ब लगा दे। ऐसा करने से घर में धन का प्रवाह बढ़ता है, खर्च से अधिक धन का संचय होता है।
जब यह पानी सूख जाए तो ग्लास को साफ करके फिर से उसमें नमक और पानी डालकर रख दे। अगर आपके बच्चे को किसी की बुरी नज़र लग गई है तो एक चुटकी नमक लेकर सात बार उस पर से उतारकर नमक को पानी में बहा देना चाहिए। आप नल के पानी में भी इसे बहा सकते हैं। इससे नज़र दोष समाप्त हो जाएगा। अगर आपको महसूस हो रहा है आप पर किसी की बुरी नज़र लगी है तो आप एक मुट्ठी पीसा हुआ नमक लेकर शाम के समय अपने सिर के ऊपर से तीन बार उतार ले और उसे घर के मुख्य दरवाजे से बाहर फेंक दे। ऐसा तीन दिनों तक लगातार करे। इससे दोष खत्म हो जाता है। दोस्तों, कई बार हम अपने किसी महत्वपूर्ण कार्य के बारे में दूसरों को बता देते हैं या आप कोई नई आकर्षक वस्तु खरीद लेते हैं तो हमें दूसरों की नज़र लग जाती है, जो कि आपके लिए बहुत घातक साबित हो सकती है। इससे बचने के लिए आपको नमक का उपाय अवश्य करना चाहिए। यदि घर का कोई सदस्य बीमार है अथवा किसी रोग से पीड़ित है तो उसका सिरहाना पूर्व की दिशा में रखे और सोते समय उसके सिरहाने में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रख दे। एक सप्ताह बाद उस नमक को बदलकर दोबारा नमक रख दें। धीरे धीरे उस व्यक्ति की सेहत में सुधार होने लगेगा। दोस्तों, नमक और कांच का संबंध राहु ग्रह से माना जाता है। इसीलिए अगर आप कांच के बर्तन में नमक रखते हैं तो आपके जीवन पर राहु का नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। अपने घर के किचन में नमक को कभी भी धातु के बर्तन में ना रखे, इससे राहु से जुड़े दोष उत्पन्न होते हैं और घर का वातावरण नकारात्मक बन जाएगा। स्टील के बर्तन में नमक रखने से चंद्र और शनि का मिलन होता है, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध हो सकता है। आपके घर पर दुर्भाग्य लेकर आ सकता है, रोग और शोक का कारण बन सकता है। इसीलिए आप नमक को सदैव ही कांच के बर्तन में ही रखें। यदि आप नमक को कांच के ग्लास में अथवा कटोरी में भरकर बाथरूम अथवा टॉयलेट में रखते हैं तो वह नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर डालता है। ध्यान रहे, रात्रि के समय बाथरूम तथा टॉयलेट का दरवाजा कभी खुला ना रखे, अन्यथा यह नकारात्मक ऊर्जा आपके संपूर्ण घर में फैल जाएगी। बाथरूम में कांच की कटोरी में नमक रखने से कीटाणुओं का भी नाश होता है। तंत्र शास्त्र में नमक से जुड़ा एक बहुत ही चमत्कारिक उपाय बताया गया है, जिसे करने से आपके धन में वृद्धि हो सकती है। इसके लिए आप कांच की प्याले में नमक भरकर उसके अंदर चार से पांच लौंग डाल दे और इसे उत्तर दिशा में रख दे। ऐसा करने से घर में धन की वृद्धि होती है और मां लक्ष्मी का आगमन होता है।
यदि भोजन करते समय आपको दाल या सब्जी में नमक कम लगे तो ऊपर से नमक ना डालें। ऐसे स्थान पर आप काला नमक अथवा काली मिर्च का प्रयोग करें, अन्यथा आप पर शनि का दुष्प्रभाव शुरू हो सकता है। अगर आपकी कुंडली में चंद्र कमजोर है तो आप समुद्री अथवा सामान्य नमक का उपयोग भोजन में ना करें। इसके स्थान पर आपको सेंधा नमक का उपयोग करना चाहिए। इससे आप रक्तचाप की समस्या से भी बचे रहेंगे। और यदि कुंडली में मंगल कमजोर है तो भोजन में आप समुद्री नमक का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे बार बार बुरी नज़र के प्रभाव में आते हैं तो पानी में चुटकी भर नमक डालकर उस पानी से उसे स्नान कराएं, तो उन पर बुरी नज़र का प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। नमक के पानी से स्नान करने से एलर्जी से संबंधित कोई बीमारी भी नहीं होगी। नज़र उतारते समय हमेशा ध्यान रखें कि जो भी किसी की नज़र उतार रहे हैं तो नज़र उतारने वाला व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति का होना चाहिए, अथवा आप अपने घर के किसी बड़े बुजुर्ग से ये कार्य करवा सकते हैं। ऐसे लोग भगवान से जुड़े हुए होते हैं, इसीलिए इनके द्वारा नज़र उतारने पर अधिक लाभ प्राप्त होता है। अगर घर में क्लेश होता है, सदैव ही तनाव का माहौल बना रहता है, पति पत्नी में बिना किसी बात के अनबन होती रहती है, तो इसके लिए घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा जिम्मेदार होती है। इससे बचने के लिए कांच की कटोरी में सेंधा नमक भरकर इसे पति पत्नी के बेडरूम में रख दे। नमक नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेता है और सकारात्मक ऊर्जा में वृद्धि होती है। इसके अलावा आप सेंधा नमक अथवा खड़ा नमक का एक टुकड़ा शयन कक्ष के एक कोने में रख दे। इससे नकारात्मकता दूर हो जाएगी। इस टुकड़े को एक महीने के बाद बदल ले और दूसरा नया टुकड़ा उस स्थान पर रख दे। जिन लोगों को कार्यस्थल पर अपमान का सामना करना पड़ रहा है अथवा व्यापार में घाटा हो रहा है, तो उनके लिए ज्योतिष शास्त्र में बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय बताया गया है। इसके लिए आपको अपने हाथ में पीसा हुआ नमक लेकर उसे अपने सिर से तीन बार घुमाना है। फिर इसे आप दरवाजे से बाहर फेंक दे। ऐसा लगातार तीन दिनों तक करने से आपकी परेशानी खत्म हो जाएगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार साबुत नमक या खड़ा नमक को लाल कपड़े में बांधकर अपने घर के मुख्य द्वार पर बांध दें। इसे आप अपने कार्यक्षेत्र के मुख्य द्वार पर भी टांग सकते हैं। इससे नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है।
साथ ही खड़ा नमक को लाल रंग के कपड़े में बांधकर तिजोरी में भी रख सकते हैं। ऐसा करने से मंदी खत्म हो जाती है और लाभ के अवसर मिलते हैं। अगर आपको नींद नहीं आती है, रात भर चिंता से जागते रहते हैं, तो आपको पानी में नमक डालकर अपने हाथ पैर धोने चाहिए। इससे आपके अंदर की नकारात्मक ऊर्जा नमक सोख लेता है और आप रिलैक्स महसूस करते हैं। इससे आपको नींद भी अच्छी आएगी और किसी भी प्रकार के नकारात्मक विचार आपको परेशान नहीं करेंगे। अगर आप कर्ज से परेशान हैं और कर्ज से निजात पाना चाहते हैं तो प्रत्येक रविवार को नमक के पानी से पोंछा लगाएं। इसके लिए पानी में दो चम्मच समुद्री नमक अवश्य डाल दे। इससे धन की आवक बढ़ेगी और देखते ही देखते सारा कर्ज उतर जाएगा। यदि अकारण ही धन का नुकसान हो रहा है, लगातार पैसों की तंगी का सामना करना पड़ रहा है, तो कांच के गिलास में पानी भरे और उसमें एक चम्मच समुद्री नमक डाल दे और इस गिलास को घर के दक्षिण पश्चिम के कोने में रख दे। इससे धन की हानि रुक जाएगी। इस पानी को हर हफ्ते में बदलते रहना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको अपने घर में किसी बुरी शक्ति के होने का एहसास हो रहा है या बार बार बुरे सपने आते हैं, मृत्यु का भय सताने लगता है, तो आप कांच के बर्तन में नमक भरकर उसे घर के किसी ऐसे स्थान पर रख दे जहां पर किसी की नज़र आसानी से ना पड़े। इससे आपका भय समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप नमक से जुड़े ये उपाय करके घर में सुख शांति ला सकते हैं। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।